आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका भी सैमसंग का फ़ोन बहुत ज़्यादा स्लो चार्ज हो रहा है, क्या आप भी जानना चाहते हैं सैमसंग मोबाइल की स्लो चार्जिंग को हम कैसे फिक्स करें, कैसे ठीक करें, आज की इस वाली वीडियो में आपको यही बताऊंगा। आपके पास सैमसंग का कोई भी फ़ोन हो, ओल्ड हो या न्यू फ़ोन हो, वो चार्ज नहीं होता है फास्ट, और आप फास्ट चार्ज करते हैं बिल्कुल भी फास्ट चार्ज नहीं हो रहा है। तो देखो, सबसे पहले आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग में जाके एक ऑप्शन को ऑन करना है। अगर आप कर चुके हैं तो दूसरी सेटिंग बताऊंगा, तीन सेटिंग में आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले आप अपनी मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे, मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे आपको इस तरीके से एक ऑप्शन दिख जाएगा जिसका नाम होता है बैटरी एंड डिवाइस केयर, ये देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको ऊपर ही मिलेगा बैटरी का, इस तरीके से थोड़ा, ठीक है, ब्लर होगा इस तरीके से। इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको नीचे की तरफ मिलेगा मोर बैटरी सेटिंग, ये देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन होता है Fast Charging का, ये आपका ऑप्शन बंद हो सकता है, तो सबसे पहले इसे आप ऑन कर लीजिए। ये चारों ऑप्शन आप ऑन कर लीजिए, उसका यहाँ से आप बैक बाहर निकल आइए, ठीक है, इस तरीके से। और फ़ोन के अंदर जितने फालतू के ऐप हैं उन्हें अनइंस्टॉल कर दिए जो कोई काम के नहीं है, ठीक है, आपको ये करना होगा। दूसरा क्या करना है आपको, आपको अपने फ़ोन को चार्ज करते समय बैक कवर उसका हटा देना है और एरोप्लेन मोड या फ्लाइट मोड पे चार्ज करना है, क्योंकि फ्लाइट मोड पे होता क्या है, जितना भी बैकग्राउंड में डाटा चलता रहता है वो बंद हो जाता है और फ़ोन जल्दी चार्ज हो जाता है। तो ये दो तीन सेटिंग मैंने आपको बताई, ये करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका सैमसंग का फ़ोन फास्ट चार्ज होगा।